नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, मखाना, जिसे फॉक्स नट या कमल का बीज भी कहा जाता है, ईरियल फॉक्स नामक पौधे से आता है और आयुर्वेद के विज्ञान में एक महत्वपूर्ण स्थान भी रखता है। और दोस्तों, आज के इस पैकेज में हम आपको मखाने के फायदों के बारे में ही बताने जा रहे हैं। इसका स्वास्थ्य लाभ ड्राई फ्रूट्स जैसे कि बादाम और अखरोट से बेहतर होता है। उच्च पोटेशियम और कम सोडियम के कारण ये उच्च रक्तचाप वाले व्यक्ति के लिए अच्छा होता है। ये मानव शरीर के सही रक्तचाप के स्तर को बनाए रखने, स्थिर करने और यहाँ तक कि सुसंगत करने में भी अच्छा है। मखाने में प्रचुर मात्रा में मैग्नीशियम होता है। मैग्नीशियम रक्त, ऑक्सीजन और अन्य पोषक तत्वों के प्रवाह को बेहतर बनाता है। ये कोरोनरी हार्ट डिजीज और अन्य हृदय संबंधी स्थितियों से जुड़े जोखिम को भी कम करता है। इसमें उच्च फाइबर और कम फैट होता है, इसलिए ये आपका वजन घटाने में भी मदद करता है। इसमें स्वाभाविक रूप से शामक प्रभाव के कारण इसमें अनिद्रा की अयोग्य स्थिति को संभालने और नियंत्रित करने की क्षमता होती है। इसमें मौजूद एल आयोस्पेटल मेथिल ट्रांसफरेज शरीर के भीतर क्षतिग्रस्त प्रोटीन की मरम्मत और बनाए रखने में मदद करता है, इसलिए ये एक एंटी एजिंग के रूप में भी जाना जाता है। ये पुरुषों में शुक्राणुओं की संख्या और महिलाओं में प्रजनन क्षमता बढ़ाने में मदद करता है। कुछ अनुसंधानों के मुताबिक इन्हें सामान्य दुर्बलता दोष के लिए एक अच्छा उपाय माना जाता है। मखाने का सुखदायक प्रभाव होता है और ये एंटीस्पास्मोडिक होते हैं, इसलिए इनका सेवन करने से आपकी नसों को बेहतर आराम मिलता है और आपको बेहतर नींद आती है। ये शरीर में रक्त नियमन में सुधार के द्वारा गुर्दे की समस्या के जोखिम को कम करने में भी मदद करता है। एक रिसर्च से साबित हुआ है कि ये दिल की शीतलन प्रक्रिया में मदद करता है और इससे उत्पन्न रोगजनक गर्मी को कम कर देता है। मखाने फ्लेवोनॉइड्स में बहुत समृद्ध होते हैं, एक प्राकृतिक रसायन जो जोखिम को कम करने और सूजन को रोकने में मदद कर सकता है। इसमें उच्च मात्रा में प्रोटीन होता है और ये ग्लूटेन मुक्त फ्री होता है, इसलिए ये नियमित व्यायाम करने के लिए एक उत्कृष्ट नाश्ता है। मखानों की नियमित खपत धीरे-धीरे आपके मसूड़ों की समस्या को भी ठीक करती है। ये मुंह में होने वाले दर्द को ठीक करने में भी मदद करता है। दोस्तों, ये तो थे मखाने खाने के कुछ फायदे। तो दोस्तों, इन सभी बातों का ध्यान रख के खुद को स्वस्थ रखने के लिए आज से ही मखाने खाना शुरू कर दीजिए।